नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET PATHSHALA, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अभी हम लोग लगातार देख रहे हैं कि हमारे यहाँ एजुकेशन सिस्टम में बहुत सारे चेंजेज हो रहे हैं। न्यू एजुकेशन पॉलिसी आया, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में जो रूल्स थे, जो पढ़ाई का पूरा एक पैटर्न था, उसमें भी चेंजेस देखने को मिला। कहीं पे एनुअल एग्ज़ाम्स होते थे, वो सेमेस्टर्स होने लगे और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जो थ्री स्टेप्स हैं वो पहला सेकेंड स्टेप तक लगभग पहुंच रहा है। और आपने देखा कि CUET आ गया, जेईई मेंस, नीट के एग्ज़ाम्स में बहुत सारी क्लियरेंस आए। तो आज जो बात मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है और आप सभी को ये बात पूरा समझना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले समय में आप आ, किसी न किसी जूनियर को आप सजेस्ट कर सको और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो नेक्स्ट ईयर खुद CUET में बैठेंगे। आप लोग को पता है कि जब हम लोग इस बार CUET का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो यूनिवर्सिटी जो है वो अपना खुद से एडमिशन पोर्टल ऑन कर रही है, ठीक है। मतलब यूनिवर्सिटीज़ जो है आप उनके यहाँ जाके रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अब ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होने वाला है, ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होने वाला है क्योंकि ये लोग काउंसलिंग के लिए कॉमन प्लेटफॉर्म लाने वाले हैं। तो उसी पर रिलेटेड एक ये ऑफिशियल है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये ऑफिशियल है, ये जो आप न्यूज़ लिस्ट देख रहे हो ये मैंने एम जे कुमार जी, यानी जो यहाँ फोटो दिख रहा है इनका, इन्हीं के ट्विटर हैंडल से निकाला है, एम जे कुमार जी के, ठीक है। सो फाइनली आप पूरी बातों को ध्यान से समझें। लिखा हुआ है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अगले साल से कॉमन काउंसलिंग हो सकती है, CUET स्कोर के मुताबिक लागू करने की तैयारी की जा रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, आ, मैं पूरा पढ़ के समझाता हूँ अच्छे से, चूँकि शायद स्क्रीन पे आपको बहुत बढ़िया से विजिबल ना हो, ठीक है, चूँकि ये बहुत छोटा सा क्लिप है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट यानी CUET यूजी के बाद अब यूनिवर्सिटी एडमिशन में एक नए प्रयोग करने की तैयारी की जा रही है। 2023 में देश के 43, ठीक है, 43 जो हैं केंद्रीय विश्वविद्यालयों समेत 250 हायर एजुकेशन संस्थानों में ग्रेजुएशन कोर्सेज के दाखिले CUET स्कोर से होने जा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि अभी तक लगभग हमारे पास 43 जो हैं वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं और 250 से ज़्यादा, ठीक है, 250 से ज़्यादा टोटल, बहुत सारे, मतलब कहने का मतलब ये है कि ऑलमोस्ट देश के आने वाले समय में जितने भी कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ हैं वो सब CUET में आ जाएंगे। वही अगले साल सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों में CUET स्कोर के आधार पर कॉमन काउंसलिंग का नियम भी लागू हो सकता है, ठीक है। अगली बार central counselling for all central universities का नियम लागू होगा, ठीक है। क्या बोल रहे हैं ये लोग? Central counselling for central universities, okay. लेकिन ध्यान देना, वर्ड भले दे रहे हैं यहाँ पे सेंट्रल फॉर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी वैसे तो भाई सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए CUET था, लेकिन अब ये लोग तो पूरे लोग को ऐड कर रहे हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटी को भी ऐड कर रहे हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटी को भी ऐड कर रहे हैं। तो इस तरीके से भले सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है लेकिन ये सबको कॉमन प्लेटफॉर्म पे ला के रख देंगे, ठीक है। उसके बाद देखो क्या बोल रहे हैं, उसके बाद ये बोल रहे हैं यूजीसी के अध्यक्ष प्रोफेसर एम जे जगदीश कुमार, ठीक है, एनबीटी से खास बातचीत करते हुए कहा कि CUET देश का पॉपुलर एग्ज़ाम हो चुका है। हायर एजुकेशन के नामांकन को देखने देखें तो करीब सेवेंटी परसेंट छात्र जो हैं वो ग्रेजुएशन स्तर पर बीए, बीकॉम, बीएससी करते हैं। देखिए आपके लिए एक बहुत बढ़िया फैक्ट यहाँ पे है, अभी आज पता चल रहा कि हमारे देश की जो यूथ है जो आफ्टर ट्वेल्थ, उसमें सत्तर परसेंट लोग जो हैं वो बीए, बीकॉम और बीएससी करते हैं। अच्छा, कुछ लोग मुझे बीए वाले वीडियो में ट्रोल कर रहे थे कि आपने बीओ को, बीए को ऐसे क्यों बोला। भाई देखो, आप जब अधूरा ज्ञान लोगे तो आप मुझे ट्रोल ही करोगे। आप मेरी बात को जब भी सुनो तो पूरा सुना करो, उस वीडियो को लास्ट तक देखो। मैंने बोला है कि आप अगर करते हो बीए तो उसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि फ्यूचर किन कोर्सेज में है। मैं ये बता रहा, मैं ये बताना चाहता था कि इसीलिए आप देखोगे मैं बीए ख़राब है ये नहीं ज़्यादा बात किया हूँ, बीए के अलावा कौन से बेहतर कोर्सेज हैं इस पे मैंने बात किया है। बहरहाल आगे बात करते हैं हम लोग। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है एम जी कुमार जी के मुताबिक तेईस केंद्रीय विश्वविद्यालयों में यह प्रवेश किया जाएगा ताकि CUET रिजल्ट आने के बाद छात्रों को दाखिले के लिए अलग अलग यूनिवर्सिटी में आवेदन ना करना पड़े। मतलब इनका प्लानिंग है कि जो हम लोग अलग अलग यूनिवर्सिटी में पेमेंट दे रहे हैं, देखो पेमेंट की बात तो मैं नहीं करूँगा क्योंकि मुझे नहीं लगता कि लोग पेमेंट से हम लोग को राहत दे पाएंगे, ठीक है। अगर ये लोग पूरी यूनिवर्सिटी को एक साथ ऐड कर भी देंगे तो भी इनका जो पेमेंट जैसे वन थाउजेंड है, सपोज इनका यूनिवर्सिटी अभी तक वन थाउजेंड है, वैसे अभी मैं एकदम कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ लेकिन मैं आपको आइडिया बता रहा हूँ कि वन थाउजेंड है, ठीक है। तो ये लोग अब इसी वन थाउजेंड में यूनिवर्सिटीज़ के और कोर्सेज़ के बेसिस पे, यूनिवर्सिटी और कोर्सेज़ के बेसिस पे ये पेमेंट ऐड होने लगेगा, मतलब टू हंड्रेड मान लो एवरेज ऐड होने लगेगा। अब आपने देश के जितने यूनिवर्सिटीज़ कोर्स ऐड करोगे तो वो मल्टीपल में हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद देखो लिख रहे हैं CUET के दो साल के डेटा के आधार पर टेस्ट, ये जो पूरा पोर्टल है ये लोग बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि अब CUET का दो साल हो गया, ठीक है। पहली बार बाईस में इक्कीस में हुआ, ठीक है, बाईस में हुआ, अब तेईस में हुआ, तो फाइनली दो टू इयर्स हो गए हैं। तो वैसे में इनके पास एक्सपीरियंस हो गया है कि लगभग कितना डेटा आता है। सपोज कि इनके पास पता चल चुका है कि अब सोलह लाख लगभग बच्चे जो हैं वो आते हैं इनके पास, ठीक है, और उसमें इतने बच्चे प्रेजेंट होते हैं, इतने सेंटर्स बनाने पड़ते हैं, इस इस कोर्स में आते हैं, DU सबसे हाईएस्ट पे है, BHU सेकंड पे है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं अब उनको, उनको रेफरेंस मिल गया है कि अब हमारा जो ऑनलाइन पोर्टल बनेगा, यानी जो common counselling for central universities जो बनेगा वो कितना बेहतर बनाना पड़ेगा। तो लिखा हुआ है जब पूरा सिस्टम तैयार हो जाएगा तो कॉमन काउंसलिंग लॉन्च कर देंगे, टाई ब्रेकिंग के लिए भी पॉलिसी आएगा, ठीक है। अध्यक्ष ने बताया कि यूनिवर्सिटी में दाखिले का कॉमन काउंसलिंग के आधार पर शुरू होंगे तो टाई ब्रेकिंग के लिए भी पॉलिसी आएंगी। यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले केवल CUET स्कोर के आधार पर होते हैं और बारहवीं के नंबरों को कोई वेटेज नहीं होती, लेकिन अगर टाई ब्रेकिंग होती है तो यूनिवर्सिटी पर निर्भर करेगा कि वो फैसला बारहवीं के विषयों के आधार पर कर सकेंगे। अगर किन्हीं दो छात्रों का CUET में बराबर स्कोर है तो बारहवीं में जिस विषय का नंबर देखा जाएगा ज़्यादा होगा उसमें उसको एडमिशन दिया जाएगा। कहने का मतलब ये है, मैं आपको इसको समझा रहा हूँ अच्छे से समझो, ठीक है।
इनका कहने, वैसे देखो ये सब बहुत मतलब इन्होंने बहुत छोटी छोटी पॉइंट्स को ऑब्जर्व करा है, मुझे अच्छा लग रहा है एम जी कुमार जी ने छोटे छोटे पॉइंट को। जैसे मान लो कोई बच्चा सौ नंबर पाया किसी कोर्स में एक सौ बीस में से, दूसरा भी एक सौ सौ नंबर पाया एक सौ बीस में से, तो अब ये देखेंगे कि इसने बारहवीं में कौन बच्चा जो है ज़्यादा पाया है, तो उसको प्रेफरेंस देंगे। अभी अभी तक ये प्रेफरेंस नहीं है। अभी तक अगर ऐसा होता है तो जनरली उसका रिजर्वेशन देखेंगे और इन सब चीज़ों को देख के वो लोग उसको दाखिला देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी ये बारहवीं को भी इन लोग ऐड करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे जेई मेंस का भी एक पॉइंट डिस्कस किया जा रहा है। जेई मेंस का पॉइंट डिस्कस किया जा रहा है कि जेई मेंस में आप देखोगे कि इसमें कई पेपर देना पड़ता है, ऑलमोस्ट चार पेपर देना पड़ता है, इसके पहले दो पेपर देना पड़ता था, फिर उसके बाद आप एडवांस भी दे रहे हो, ठीक है। तो इनका कहना है कि जो जेई मेन है, ठीक है, और जो एडवांस है, मैं एक बार अच्छे से लिख के बता देता हूँ क्योंकि समझना ज़रूरी है भाई, हम सब बच्चे जो हैं आने वाले समय लोगों को सजेस्ट कर सकेंगे, ठीक है। जैसे इनका कहना है कि जो जेई मेन है, ठीक है, एक मिनट, ये जो जेई मेन है इसमें का जो डेटा है, मतलब जो बच्चे स्कोर ले आते हैं वो एडवांस वाले लगभग, एडवांस में जो बच्चे टॉप कर रहे हैं, जो जेई मेन में टॉप कर रहे हैं, वो लगभग ऑलमोस्ट इक्वल है। इनका कहने का सेंस है, इसमें ज़रूरी नहीं है, लेकिन इनका कहना है कि लगभग वही बच्चे होते हैं। तो ये दो एग्ज़ाम क्यों? मैं मुझे लगता था कि ये लोग जेई मेन को ख़त्म करने वाले हैं, मतलब जो चार पाँच हो रहा है उसको कम कर लेंगे, लेकिन इनका कहना है कि जेई मेन और एडवांस को भी ये लोग डाइल्यूट करना चाहते हैं, ठीक है। अब आगे पता नहीं क्या होगा, तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए चैनल पे बने रहिए, मुस्कुराते रहिए, बहुत सारी शुभकामनाएँ। तो बहरहाल अभी आपके लिए यही एक गुड न्यूज़ है कि मे भी आपको फ्यूचर में दो चीज़ देखने को मिल सकता है, एक जेई मेन वाला, ठीक है, अगर इसको हटाते हैं CUET को देखा जाए तो CUET में हो सकता है कि आपका एक ही प्लेटफॉर्म से एडमिशन होने लगे, तो ऐसे में हो सकता है कि हमारा पैसा बचे, बट मैं श्योर नहीं हूँ। अब गवर्नमेंट पैसा के लिए रियायत देगी नहीं देगी भगवान जाने, अभी तो लूट रही है, हम लोग लुटा रहे हैं। चलिए मुस्कुराते रहिए, बहुत सारी शुभकामनाएं। ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। Okay, all the best.